हमारे सतर्क जवानों ने टेरिस्ट का मूव्मेंट नोटिस किया और जैसे ही टेरिस्ट पास आए उन्हें कवर में रहते हुए चैलेंज किया दोनों टेरिस्ट को मार गिराया ये दोनों टेरिस्ट बहुती खूकार टेरिस्ट थे इन्होंने भारतिय सेना के कैम्प पे अट हका लगा है सवप्रतम मैं भारतिय सेना और जमुएन कश्मीर पुलिस के बहदुर जवानों को मुबारक बात देना चाहूंगा जोनों ने ऑपरेशन हलकन गली में बहुती बहादुरी से एक सक्सेस्फुल ऑपरेशन को दुर्बर इलाके में अन्जाम दिया पिछले कुछ महीने से हमें पाइफ ग्रूप की अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में हरकत की खबर आ रही थी और आट अक्टूबर को इस ग्रूप ने शेक हमें एक बड़ी उपलब्दी तब मिली जब हमें एक सटीक खबर आई कि ये टेरिस ग्रूप लार्रू इलाके में वापस पहुंच गया है और वहाँ पर हरकत कर रहा है इस खबर पे भारतिया सेना और जमूएन कश्मीर पुलिस ने मिलके एक जॉइंट प्लैन बनाया और आपरेशन हलकन गली को लाउंच किया जिसमें भारतिया सेना की 19 राश्टर राइफिल वन पैरा स्पेशल फोर्सेज सेवन पैरा स्पेशल फोर्सेज और जमू एन कश्मीर पुलिस ने एक साथ आपरेशन को अंजाम दिया हलकन गली पे हमारे सतर्क जवानों ने टेरिस्ट का मूवमेंट नोटिस किया और जैसे ही टेरिस्ट पास आए उन्हें कवर में रहते हुए चैलेंज किया टेरिस्ट ने अंदा दुन्द फायर शुरू कर दिया और हमारे सतर्ग जवानों ने बहुत ही बहादरी और सायम से इस आपरेशन को अंजाम दिया और इसमें दोनों टेरिस्ट को मार गराया इन दोनों टेरिस्ट के पास से भारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूद बरामद हुआ है जिसमें M4 राइफिल, AK-47 राइफिल, गरनेट्स, तीन आईडीज और भारी तादात में एमिनेशन मिला है ये दोनों टेरिस्ट बहुती खूकार टेरिस्ट थे और बहुत सारे ऑपरेशन्स या टेरिस्ट हाथसों को अंजाम दे चुके थे जिसमें 3 और 4 आउगस्ट को 2023 में कुलगाओं के हालन में इन्होंने भारतिया सेना के कैम्प पे अटाक किया था कई नॉन लोकल्स की किलिंग में शामिल रहें और साथ ही साथ और आट आक्टोबर को राइफल में हिलाल को मारा था इन दोनों टेरिस्ट के मारे जाने से एलिटी और पैफ को एक बहुत बड़ा धका लगा है क्योंकि इन में से एक टेरिस्ट अरबाज मीर है जो कि 2018 में पाकिस्तान जला गया था और बड़े लंबे समय तक वहाँ पर ट्रेनिंग लेके 2022 में वापस आया और इन काफी आतंकवी गती वीदियों में शामिल रहा इस ओपरेशन की सक्सेस का श्रह मैं अनंतनाक की जनता को देना चाहूंगा जन्होंने बहुती सटीक खबर दी और पूरे ऑपरेशन के दौरान हमें भरपूर अपना समर्थन दिया यह ऑपरेशन जमुएन कश्मीर में स्थित सारी सिक्योर्टी फोर्सेस की सेनर्जी का प्रतीक है और भारतिय सेना की कश्मीर में सांती स्तापित करने की प्रती बदता को दर्शाता है जहन जैसा कि आपको मालूम है कि आज सुबा जो हो हालकन गली में जो की लारनो पुली स्टेशन की जिरुडिक्शन में आता है वहां पे जो हो एनकॉंटर स्टार्ट हुआ इस एनकॉंटर में जो है वो दो लोकल जो टर्रिस्ट है वो निउट्रलाइज हुए है जहां तक इस ऑपरेशन का सवाल है मैं आपको बताता चलूं कि ये ऑपरेशन जो है वो इसके पीछे जो है वो जमोन कश्मीर पुलीस और आर्मी जो है इस एरिया में हो रही है डूरिंग ऑपरेशन जो है वो मुद्बेड हुई और इस मुद्बेड में जो है वो दो दोनुं आतकवादी जो है वो मारे गए जहां तक जो टेरिस्ट जो है जो इस एंकोंटर में जो है नीटरलाइज हुए उनकी जो प्रिलिमनरी इन्वेस्टिगेशन जो हमारी हुई है उसके मताबिक जो है वो इसमें से एक जाहिद रशीद जो हसन पुरा बिजविहरा का रहने वाला है जो 2024 में अप्रेल के महीन में एक नन लोकल लेबरर को उससे वहाँ पे मारा और उसके बाद उसने टरिस्ट रैंक्स जो है वो जाईन की दूसरा जो टर्रिस्ट जो है जो इस मुद्बेड में जो है वो नियूटरलाइज हुआ उसका नाम जो है वो अरबाज मीर है ये कौईमू का रहने वाला है ये 2018 से जो है वो मिसिंग था और 2018 से ही जो है इसने टर्रिस्ट रिंक्स जो है वो जाइन की थी ये दोनु टेरिस्ट जो है वो बहुत सारी टेरिस्ट एक्टिविटीज में जो है वो सौथ कश्मीर में इन्वाल थे जिसमें से खालन में एक आर्मी के जवानों को पे अटेक हुआ जिसमें कई जवान जो है वो शहीद हुए आठ अक्तूबर तोहजार चुबिस को हिलाल एहमद राइफल में जो की टी ए का जो है वो राइफल में था उसको उन्होंने शहीद किया उसके बाद ही जो उसके बाद ही जो है वो उनकी मॉमेंट पे जो है वो हमारी जो है वो नजर थी और आज जो है वो इसमें दोनों के मताबिक जो है वह सिर्फ दो की खबर थी और दोनों जो है वो टेर्रिस्ट जो है वो नियुट्रलाइज हो दिया जी साव जूरिशन पास्ट सर्वियाव सी एक्टिविटीज आर वेरी मच गेनिग दी मोमेंटम अदो ब्रिगेडियर फिर्स्ट सेक्टर है सेड़ कि यह इ देखे ऐसा नहीं है जहां तक सौथ कश्मीर का सवाल है पिछले एक साल से कई टेर्रिस्ट जो है वो नियुट्रलाइज हुए यह अभी दो महीने पहले आडी गाम में उसके पहले चिनी गाम में मडर गाम में कई अन्ट कॉंटर्स हुए जिसमें कई देशचतगर्द जो ह कोशिश कर रहे हैं कि यहां के माहौन खराब करें लेकिन सिक्योर्टी एजनसी जो है वो बेलकुल सतर्प्त हैं और जो है वो कोई भी डिजाइन जो है टर्रीस्ट का जो है वो हम नाकाम करने के लिए यहां पे जो है वो बेलकुल सब्सक्राइब कितनी बड़ी सफलता मानते हैं आप इसक्राइब कुलिस इंडिया नार्मी के लिए पहले ही हमने बताया कि यह टॉप जो है वो रेंकिंग टेरिस्ट थे और इनकी जो एक्टिविटीज जो है वो पूरे सौथ कश्मीर में थी और इनकी जो इन्वालमेंट थ एक्टिविटीज में थी इसलिए इनकी का जो है इनकी जो किलिंग है इट इस इंडीड एवरी ग्रेट सक्सेस फार्द स्क्राइब कर्सेस्ट झाल झाल झाल